Hi everyone, welcome back my YouTube channel. आज मैं आपके साथ में शेयर करूंगी गेहूं के आटे से बनने वाली खस्ता मठरी की रेसिपी। ये मठरी खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और बनाने में बेहद ही आसान है। तो आइए देखते हैं इस खस्ता मठरी को आज हम कैसे बनाएंगे। गेहूं के आटे की खस्ता मठरी बनाने के लिए हमने यहाँ पर 500 ग्राम गेहूं का आटा ले रखा है। आप गेहूं के आटे की जगह पर मैदे का भी इस्तेमाल कर सकते हैं इस मठरी को बनाने के लिए। अब हम ये मिक्सिंग बाउल लेंगे, इसमें हम आटे को डाल देंगे। आटे को डालने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे वन टीस्पून अजवाइन। अजवाइन को हाथों से क्रश करके डालेंगे, इससे अजवाइन का फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। आप अजवाइन की जगह पर मंगरेल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं फ्लेवर के लिए। वन टीस्पून नमक डाल देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग। वन टीस्पून हल्दी पाउडर डाल देंगे। हाफ टी स्पून हम इसमें मीठा सोडा डालेंगे, इससे हमारी जो मठरी बनेगी काफ़ी खस्ता बनेगी। अब हम इसमें मोयम के लिए तेल का इस्तेमाल करेंगे। आप यहाँ पर मोयम की जगह पर घी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, जैसे हमने यहाँ पर तेल का इस्तेमाल किया है। हमने इसमें पाँच बड़े चम्मच के लगभग मोयम डाला है। अब हम सारी चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे। हमने आटे के साथ में मोयम को अच्छे से मिला लिया है। जब इसे मुट्ठी में बांध रहे हैं तो ये अच्छे से बंध जा रहा है। It means मोयम परफेक्ट है। अब हम इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालेंगे और इसका हम एक डो तैयार कर लेंगे। डो को हमें बहुत ज़्यादा टाइट भी नहीं गूँथना है और इसे हमें ढीला भी नहीं गूँथना है। हमें इसका एक सेमी डो तैयार करना है। और ये लीजिए, डो हमारा तैयार हो चुका है आटे का। अब हम इसे ढककर रख देते हैं फिफ्टीन मिनट्स के लिए रेस्ट करने के लिए। फिर हम इसकी मठरियाँ बनाएंगे। आटे को रेस्ट करते हुए फिफ्टीन मिनट्स हो गए हैं। ढक्कन को हटा करके हम चेक कर लेंगे। इसे एक बार हाथों से मसलते हुए फिर से गूँथ करके तैयार कर लेंगे। अब हम आटे में से एक बड़ी सी लोई लेंगे और इसे हम रोलिंग बोर्ड पर रख करके इसे हम बेलेंगे। हमें इसे मोटा ही बेलना है, पतला नहीं बेलना है, इस बात का आप ध्यान रखिएगा। और ये लीजिए, हमने इसे बेल करके तैयार कर लिया है। अब हम नाइफ से इसे दो भागों में बांट लेंगे इस तरह से। अब हम एक भाग को दूसरे भाग के ऊपर इस तरह से रखेंगे और इसे हम बेलन की हेल्प से फिर से बेल करके तैयार कर लेंगे। बेलते समय बिल्कुल भी नहीं चिपकेगा क्योंकि हमने इसमें मोयम दिया हुआ है। यदि आपको इसे बेलने में प्रॉब्लम हो तो आप इसमें थोड़ा सा सूखे आटे की डस्टिंग कर सकते हैं। और ये लीजिए, हमने दोबारा इसे फिर से बेल करके तैयार कर लिया है। हमने इसे फिर से काटा है और हम दूसरे पार्ट को पहले पार्ट के ऊपर रखेंगे और इसे हम फिर से बेल करके तैयार कर लेंगे। हमें इस प्रोसेस को पाँच से छः बार करना है। ये प्रोसेस करने से मठरी काफ़ी लेयरदार बनती है और खस्ता भी बनती है, इसलिए हमने यहाँ पर इस प्रोसेस को किया है। हलवाई लोग भी इसी प्रोसेस को करते हैं, तभी उनकी मठरी काफ़ी लेयरदार बनती है। ये एक सीक्रेट मेथड है, इसका आप ध्यान रखिएगा।
और ये लीजिए, हमने इसे तीसरी बार भी काट करके तैयार कर लिया है। इसी तरह से हम इसे दो से तीन बार और कर लेंगे। मठरी में अच्छे से लेयर आए, इसके लिए हमने मठरी को पाँच से छः बार अच्छे से बेल करके तैयार कर लिया है। अब हम इसे फाइनली मठरी बनाने के लिए बेल रहे हैं। मठरी बनाने के लिए हम इसे बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं बेलेंगे और मोटा भी नहीं बेलेंगे, इस बात का आप ध्यान रखिएगा। इसे बेलने के बाद हम इसकी नाइफ की हेल्प से लंबाई में चौड़ी पट्टियाँ काट करके तैयार कर लेंगे। इसे काटने के बाद हम इसके छोटे-छोटे पीस करके तैयार कर लेंगे इस तरह से। और ये लीजिए, हमने मठरी को काट करके तैयार कर लिया है। हम मठरी को प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेंगे और सेम प्रोसेस से हम बाकी की मठरी को भी बना के तैयार कर लेंगे। और ये हमने कुछ मठरी को बना के तैयार कर लिया है। मठरी को हम बनाते जाएंगे, इन्हें हम फ्राई करते जाएंगे। इससे हमारा काम भी जल्दी हो जाएगा और टाइम भी बचेगा। मठरी को फ्राई करने के लिए हमने पहले से ही कढ़ाई में तेल को गर्म होने के लिए रख दिया था। तेल को हमने मध्यम गर्म किया है और गैस की फ्लेम को हमने अभी लो पे रखा है। शुरू में हम गैस की फ्लेम को लो पे रख के तभी हम मठरियों को फ्राई करेंगे। मठरी को हम बिल्कुल भी हाई फ्लेम पे नहीं फ्राई करेंगे, हम इसे मीडियम टू लो फ्लेम पर ही फ्राई करेंगे। जब हम इसे लो फ्लेम पर फ्राई करते हैं तो मठरी बहुत ही अच्छे से अंदर तक सिक जाती है और इसकी लेयर भी खिल के आती है और मठरी खस्ता भी बनती है। और ये लीजिए, मठरी हमारी अच्छे से सिक चुकी है दोनों साइड से, इसमें बढ़िया गोल्डन कलर आ गया है। अब हम इसे कढ़ाई से अलग कर लेंगे। हम इसे टिश्यू पेपर पर रखेंगे ताकि इसमें जो भी एक्स्ट्रा तेल हो सोख हो जाए और सेम प्रोसेस से हम बाकी की मठरी को भी फ्राई कर लेंगे। इस मठरी को आप बना के रख लीजिए किसी एयर टाइट कंटेनर में। आप इसे एक से डेढ़ महीने तक यूज कर सकते हैं, ये ख़राब नहीं होते हैं। आप इसे सुबह या शाम की चाय के साथ में खाइए या फिर आप कहीं यात्रा पे जा रहे हैं तब भी आप इसे रख सकते हैं अपने साथ में खाने के लिए, या फिर घर में कोई त्यौहार हो तब भी आप इसे सूखे नाश्ते के रूप में सर्व कर सकते हैं। और ये हमारी लास्ट बैच की मठरी भी फ्राई हो चुकी है, इसे भी हम तेल से अलग कर लेंगे और इनकी हम प्लेटिंग कर लेंगे। गेहूं के आटे की खस्ता मठरी बनके तैयार है। मठरी बहुत ही खस्ता बनी है, इसकी लेयर आप देखिए, लेयर इसकी बहुत ही अच्छे से खिल के आई है। ये मठरी ऊपर से एकदम क्रंची, अंदर से एकदम नरम और खस्तेदार होती है। मैं इसे आपको तोड़ के भी दिखा रही हूँ। इसकी लेयर आप देखिए अंदर से कितनी खस्ता और लेयरदार ये बनी हुई है। जब आप इस मठरी को एक बार खाएंगे तो आपको इसे बार-बार खाने का मन करेगा। सो गाइस, गेहूं के आटे की खस्ता मठरी की ये रेसिपी आपको कैसी लगी? यदि रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को ढेर सारा लाइक दीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा अपनी फैमिली और फ्रेंड्स के साथ में ज़रूर शेयर कीजिएगा।
साथ ही दोस्तों, यदि आपको हमारी रेसिपीज़ पसंद आती हों ट्राई करने के बाद तो प्लीज़ हमारे चैनल को आप ज़रूर सब्सक्राइब करें और लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए पास ही में बने बेल आइकन को भी आप ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा। मैं फिर से मिलती हूँ इसी तरह से अपनी एक नई वीडियो के साथ। Thank you.